एक गेंद में तीन रण चाहिए हैं जीतने के लिए क्या होगा भई मैच का नतीजा देखने वाली बात होगी और ये शौट मारा है फील्डर नीचे है तो हेलो दोस्तो मैं हूँ केशा आप देख रहे हैं मेरे यूटूब चैनल गैमिक फेटनेस और मोर तो स्वागत है आप सब ही का मेरे यूटूब चैनल पर और एक और गेंपले के साथ हाजरे हम लोग ये टॉस हो रहा है इंडिया और ऑस्टेलिया के बीच और ये सिक्का उ ये बात मुझे कुछ समझ नहीं आई चलो ठीक है उन लोगोंने बॉलेंग ली है और हमारे तरफ से ओपनिंग करेंगे शुभमन गिल और रोहिश शार्मा ये बहुत ही बड़िया दो दो वर का मैच है और ऑस्टेलिया और भारत का आप लोग देखिए इस गेम में क्या हो उसे बीट हो गए भाई ये पिछ पे कुछ नहीं है पिछ को मत जाड़ो अगली गेंग केलने के लिए ता यार स्ट्राइक पर रोहिश शर्मा पहली गेंग डॉट निकल गई और ये ड्राइब मारी है सिंगल डॉटने का प्रियास और ये आराम से एक रन पूरा किया और इसी के साथ भारत का स्कूर होता हुआ एक रन दो गेंदो में और एमपायर की टोपी अगली गेंग खेलने के लिए ता यार साम मैंने शोग मन गिल ओके और ये फ्लिक किया है उपर से फिल्डर नीचे है लेकिन पहुंच नहीं पाया बॉल तक और ये इसी के साथ एक रन पूरा किया भारत का स्कूर पहुंचता हुआ दो रन तीन गेंदो में और अगली गेंद खेलेंगे रोवे शर्मा दो उबर का मैच है चोके चाके घलने चाहिए पर अभी तक कोई चोका नहीं घल सका मुझ से और ये फिर से हवा में बॉल उठाई है लेकिन नीचे बॉल ज्यादा दूर जा नहीं पाई सर्फ एक ही रन मिला और ये दूसरे रन भी डोड़ गए लेट हो गए डोडने में थोड़ा लेकिन कोई बात नहीं में दोड़ गया इसी के साथ टीम का स्कूर पहुंचा चार रन चार गिंदो में क्या कर पाते हैं भाई एडम जैमपा दे बाउंडरी आई है ना ही कुछ आया है और ये शुमन गिल सामने है और ये कवर के उपर से उठाया है फिल्लर नीचे है लेकिन फिल्लर नहीं पहुंच पाएगा और बाल बाउंडरी के बाहर और ये भारत का पहला चोगा और इसी के साथ एक ओवर में बनते हुए नो रन बहुत ही बड़िया शॉट मारा शुमन गिल ने टीम का स्कोर पहुंचा नो रन एक ओवर के बाद और ये अगला ओवर डालने के लिए आ रहे हैं जीमी नीशम भाई इतने अच्छे बॉलर होती हुए जीमी नीशम से ओवर डिलवा रहे हैं शॉरी क्या मार्स मिचिल मार् पहली बॉल और ये बाई हवा में लेकिन सुरक्षित और ये बढ़िया एक रन मिला मुझे ये नो बॉल लग रही है क्या आपको लग रही है मुझे लग रही थी देखते हैं कोई इसारा नहीं एमपायर का टीम का स्कोर पहुंचा दस रन एक गेंट हुई है मिचल मार्स क अगली गेंट खेलने के लिए तयार और ये कवर के उपर से उठाया है फीलर नीचे है लेकिन फीलर बॉल तक पहुंच नहीं पाया और ये कैट छोड़ा फीलर ने और एक और बाउंडरी भाई फीलर ने तो कैट छोड़ दिया आलू की तरह और ये नो बॉल का इशारा है अबार का और ये फ्री हेट मतलब की एक तो गरीबी उपर से गीला आटा और ये बहुत ही वड़ी अशॉट मारा भाई शुम्मन गिल ने शुमन गिल अच्छा केल रहा है नो रन हो गए तीन गेंटों में और ये अगली गेंट के लिए फ्री हेट है और ये मारा है भाई उपर से फिल्डर नीचे है और ये कैच लिया लेकिन कोई खत्रा नहीं क्योंकि वॉल फ्री हेट टी और इसी के साथ टीम का स्कूर पहुंसता हुआ 16 रन आठ गेंदे हुई है अभी 4 गेंदे बची हैं कितना स्कूर बना पाती है टीम इंडिया देखना होगा और ये उप कोहिली आये हैं बेटिंग करने के लिए राइट हैंड वेट्समेंट कोहिली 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 करेंगे बेल बाजी इंडिया की तरफ से ओके और ये भाई उपर से मारा है फिल्डर नीचे है और ये एक और वेकेट मुझे लागा आई ता कोहिली पहली गेंद प्याउट हो ज दर आउट होते हुए गोल्डन डख और ये राहुल आते हुए अब बल्लिवाजी करने के लिए शुमन गेल हैं लेकिन अभी स्ट्राइक पर टीम का स्कूर है दो विकेट के बस्टाथ और ये रिवर्श्वी माने कोजस लेकिन नहीं गल पाया है ट्रिक चीन की और ये दिखाओ कैस दिखाओ वाटा क्याच भाई ये शॉर्ट मारा लेकिन ये बॉल जा दूर नहीं जा पाई क्योंकि मेरा फस्ट गेम प्लेश लेनी जा पाई क्या हुए पॉल टपाखा गई उसने कैच ले लिया गजब का गिलेच है गजब का गिलेच सुमन गिल इसी के साथ आउट होते हुए टीम का स्कूर होता हुए सोला रन और ऑस्ट्रिलिया को जीत के लिए चाहिए हैं सत्रा रन दो ओबर में डैविड वार्नर और एरॉन फिंच आएंगे ऑस्ट्रिलिया के तरफ से ओपन करने के लिए ये कैसा बल्ले बाचे भाई एक मैज जीरो रन ओके ह पहला ओबर कराएंगे बुम्रा से बुम्रा अपना बॉलर है बुम्रा बुम्रा अपना बेस्ट बॉलर है इसलिए उससे पहला ओबर कराएंगे पहली एन खेलने के लिए तयार सामने है डैविड वार्नर डैविड वार्नर स्ट्राइक पर बुम्रा के सामने और ये बुम और overthrow फिल्डर पीछे है लेकिन ये ball boundary boundary ओ भी क्या हो गया भाई ये ball boundary कैसे चली गई ओ भाई chess fégel था उसके बावजूड ball boundary चली गई और इसी विर टीम का score होता हुए ये गैंड में 5 रन what performance by figures एक गैंड में 5 रन होते हुए wspils लिए कि अगली गेंट केलने के लिए तयार और यह अच्छा सौट मारा है फिल्डर पीछे है एक ही रन मिलेगा टेम को और इसी के साथ और स्कोर पहुंचता हुए च्छे रन एक नहीं साहर दो रन ले लिए दो रन ले लिए भाई फिल्डर बहुत ही बेकार फिल्लिंग करते इसे फिल्डिंग करते रहा अपना मैच बच जाएगा जैसे तैसे यह मैच निकल जाए बस यह मैच निकल जाए भाई साथ रन होते हुए उस्टिलिया अगली गेंट बुमरा की सामने है वार्नर और यह पुल मारा है पीछे फिल्लर है क्या दो रन ले पाएंगे पहला रन चार गेंद वमरा के ओबर की दो गेंदे बची है जीत के लिए चाहिए हैं अभी भी नौ रन और यह फ्लिक मारा है फिल्डर है लेकिन कोई रन नहीं बड़ी अगेंद बाजी बुमरा की और अब अपन कराएंगे थोड़ी चाहिए आंगी बास इतना लेंद साहिए और य तो बड़िया भाई पहला ओवर तो हो गया अगला किसे डलवाए चहल से डलवाते हैं अगला ओवर यह अपना टुप का एक का चहल देखते हैं यह चहल भाई रन देते हैं या नहीं देते हैं पहली गेंद खेलने के लिए तयार बार्णार फिंच को दो गेंदे खेलने मिली हैं और बार्णर को चार ना इंसापी हो गई फिंच के साथ कोई बात नहीं और यह फ्लेक मारा है पीछे फिल्डर है एक ही रन मिलेगा और फिल्डर ने गेंद को पकड़ा और विगेट कीपर की तरफ फैका और यह विगेट कीपर अरे भाई क्या यार जी ओवर थो क्यों हो पड़ेगा लेगस पन और यह अगली गेंद चेहल की फिंच के लिए फिल्क मारा है पीछे फिल्डर है क्या दो रन लेनी की कोशस करेंगे पहला तो ले लिया आसानी से और फिल्डर ने बॉल पकड़ी और थ्रो किया और कोई रन नहीं एक रन मिला और दस रन होते हुए उस्टेलिया के जीत के लिए चाहिए हैं सात रन तीन गेंदों में भाई मैच इंट्रेस्टिंग होता हुए चेहल की गेंद वाजी से और यह अगली गेंद और उपर से मारा है भाई फिल्डर कोई भी नीचे रही है और यह बॉल बाउंडरी के तरफ पक्का चले आएगी और यह चोका मैच एक तरफा होता हुए फिर से हर बॉल के बाद मैच पलट रहा है और यह बाई लास्ट बॉल बहुत ख़तन ना कवने वाली है और यह देखते हैं अगली बॉल पर क्या होता है भाई यह रिप्ले में देखिए चलो कोई बात नहीं दोन बाद बाद करते ह हुए मैच के बाद बिरियानी खाने चलिए अगली गेंद खिलने के लेता है या डैवर बॉर्णर और यह चहल करेंगे गेंद बाजी बॉर्णर को और यह गेंद डाली और यह ड्राइब मारी फिल्डर है भाई कोई रन नहीं वाट अब एक गेंद में चाहिए तीन रन ज बोड़ा शॉर्ट मैच के हीरो डैविड वर्णर पूरा मैच वर्णर ने निकाल लिया भाई फिंच ने तो बॉल खाएं थी बड़्ड वर्णर ने मैच निकाल लिया और यह बहुती बड़ी अश्लॉक्स हुई पारा देखो भाई रीपले में देखो बॉल वल्ले में ज भली ना लगी हो लेकिन यह च्छका जरू दिखाएंगे और यह भाई चेरत बॉर्णर को मिला च्छका और टीम को मिली जीत और इंडिया टीम हतासा हतासा के साथ बापर जाती हुई और ऑस्ट्रेलिया तीम उस साहे के साथ लगता है पूरी जंग जी चुके हैं यह मारो लात मारो जैसे पिछने कुछ बगारा हूँ और यह मैन अब दमैच है मिचल मार्स आइम शॉक्ड मुझे लगा था कि हाँ बैसे ओबर अच्छा डाला था मिचल मार्स ने और यह मैन अब दमैच है हाल ले जाओ भर ले जाओ तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आय हो तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए थैंक यू बैरी मुच